वेलकम डियर स्टूडेंट्स, मैं शिवम और आप जुड़े हुए हैं जेएनवी मैथ्स के साथ। आज स्पेशल आप चाहे बुनियाद की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे कर रहे हो Super 100 एग्जाम की, सिर्फ ऐसे ही प्रश्न करेंगे जैसे आपके एग्जाम में आ सकते हैं, आने की कंप्लीट संभावना हो, पूरी संभावना हो। इस क्लास को पूरा देखना अनिवार्य है। कोई भी प्रश्न या कोई भी तरीके का प्रश्न आपके एंट्रेंस एग्जाम में आ सकता है। सबसे पहले बता दूं कि जो बच्चे बुनियाद या फिर Super 100 की तैयारी कर रहे हैं, हमारे साथ जुड़े रहें, हमारी बुक परचेज कीजिए, उससे भी आप पढ़िए। लेकिन फिलहाल हम बात करेंगे उन तीन चैप्टर्स की जिसमें हम आज वर्क करने वाले हैं। पहला, पहला जो चैप्टर होता है हमारा आज का चैप्टर जो है वो है time work and time work and labour. ठीक है, काम कैसे किया जाता है, कितने समय में किया जाता है, कितनी उसकी लेबर होती है, उसका उसमें हिसाब रहेगा। ठीक है, ये तो है हमारा पहला चैप्टर जो आज हम करने वाले हैं। अगला चैप्टर जो है वो है एज रिलेशन। कौन सा chapter dear students? Age relation. Age relation के चैप्टर के बहुत से सवाल आते हैं। दो सवाल आ सकते हैं, तीन आ सकते हैं, एक भी आ सकता है, ऐसा नहीं होगा कि आएगा नहीं। अगला चैप्टर होता है डियर स्टूडेंट्स मेंसुरेशन। कौन सा है? मेंसुरेशन। मेंसुरेशन में क्या क्या चीज़ें आ जाती है? इसमें ट्रायंगल आ जाती है, इसमें, अ, स्क्वायर आ जाता है, इसमें रेक्टेंगल आ जाती है। इसके अलावा और भी जितने भी स्ट्रक्चर टाइप के सवाल होते हैं, षटभुज, अष्टभुज, नवभुज, दसभुज, ठीक है, त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज, सारे टाइप के एरियाज निकालना वगैरह इस मेंसुरेशन चैप्टर में होता है। ठीक है, तो इस क्लास के अंदर हम टाइम, वर्क एंड लेबर के क्वेश्चंस करेंगे जो एग्जाम में आ सकते हैं, प्लस में एज रिलेशन के क्वेश्चन करेंगे, प्लस में मेंसुरेशन का बेसिक अच्छे से समझेंगे। हो सकता है बेसिक के साथ हम कुछ सवाल भी कर लें, लेकिन इस क्लास में संभव यही हो पाएगा कि हम मेंसुरेशन का बेसिक इसी क्लास में कर लें, इसके साथ ऐड कर दें। तो ज़्यादा समय नहीं लेंगे, वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक से करते हैं शुरुआत पहले सवाल की। पहला जो चैप्टर है हम वहाँ से शुरुआत कर रहे हैं जिसका नाम है, अ, टाइम वर्क एंड लेबर, कार्य समय वह मजदूरी। ठीक है, कोशिश करूंगा कि मैं थोड़ा इंग्लिश में बोल दूं, लेकिन, अ, हमारा लेवल भैया मिक्स है। राम किसी कार्य को बारह दिन में तथा श्याम उस कार्य को उसे पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। देखो, राम और श्याम नाम के दो इंसान हैं, एक राम है और एक श्याम है।
क्या है? एक राम है, एक श्याम है, यानी कहते हैं ना राम बाबू और श्याम बाबू, ये दो लोग हैं। ये राम कोई कार्य लेता है और उसको इसको पूरा करने की, उस कार्य को पूरा करने की जो क्षमता थी ना, वो कितने दिनों में कर सकता है? बारह दिन में कर सकता है। कितने दिन में कर सकता है? बारह डेज के अंदर कर सकता है। राम जो है कोई वर्क लेता है और उस वर्क को कंप्लीट करने में कितना टाइम लगाता है? ट्वेल्व डेज लगाता है। कितना टाइम लगाता है? ट्वेल्व डेज लगाता है। श्याम उसे उसे पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। यानी अगर राम उसे बारह दिन में कर रहा है तो श्याम जो है वो इसे कितने दिन में पूरा कर सकता है? फिफ्टीन डेज के अंदर कंप्लीट कर सकता है। फिफ्टीन डेज के अंदर कंप्लीट कर सकता है। तो अब हमें बताना है कि बताओ दोनों साथ मिलकर उससे कितने दिन में कर सकता है। यानी दोनों बोथ जो है वो इक्वली अगर साथ मिलके काम करे, एकजुटता से काम करे, तो वो कितने दिन में इसे कंप्लीट कर सकता है? How many days, अगर वो दोनों साथ मिल जाए, राम प्लस में श्याम हो जाए। सवाल के स्टेटमेंट को समझ गए होंगे, दोबारा स्टेटमेंट आपा कर लेते हैं। राम किसी कार्य को बारह दिन में, राम किसी कार्य को बारह दिन में तथा श्याम उस कार्य को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं। तो राम कितने दिन में कर सकता है? बारह, और श्याम जो है पंद्रह दिन में उसे पूरा कर सकता है। तो दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे? यानी अगर वो दोनों मिल जाए तो उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। सबसे पहले तो हमें ये पता है कि राम को जो है वो कार्य को बारह दिन में कर रहा है, ये पंद्रह दिन में पूरा कर रहा है। बट इससे यहाँ पे एवरेज नहीं निकलती कि राम एक दिन में कितना करता है, श्याम एक दिन में कितना करता है। किसी भी टाइम की सवाल आ जाए, किसी भी लेबर का सवाल आ जाए, वर्क का सवाल आ जाए, ऐसे सवालों को करने के लिए हमें फोकस करना होगा उसकी प्रतिदिन की एवरेज निकाल देंगे कि वो एक दिन में कितना काम कर सकता है। देखिए यहाँ पे जैसे कि राम बारह दिन में कार्य कर सकता है, तो हम लिखेंगे राम जो है वो कितने दिन में कार्य कर सकता है? बारह दिन में कर सकता है। तो अगर राम का आपा निकालें कि राम एक दिन में कितना काम कर सकता है, तो वो कितना आ जाएगा, एक बटा बारह भाग, एक बटा बारह भाग। यानी ये तो बारह दिन में काम कर रहा है ना, अगर वो एक दिन का एवरेज निकाले तो वो एक बटा बारह भाग बन जाएगा। जैसे कि हमें पता है कि तीन एक्स बराबर पाँच है, तो हम अगर एक्स को या एक एक्स को निकालेंगे तो पाँच बटा तीन भाग उसका उत्तर बन जाएगा। तो सेम इसी तरीके से राम एक दिन में कितना कार्य करेगा, एक बटा बारह भाग करेगा। इसी तरीके से श्याम कितने दिन में करता है, पंद्रह। तो श्याम जो है वो एक दिन में कितना कार्य करेगा, एक बटा पंद्रह भाग। हमने निकाल दिया कि एक दिन की एवरेज है, ये क्या है, एक दिन की एवरेज है। अब ये निकाल लेते हैं कि चलो एक दिन की एवरेज हमने निकाल ली, अब निकालिए कि दोनों मिलकर काम कितना करेगा। यानी राम प्लस में श्याम जो दोनों मिल जाएंगे तो ये कितना करता है, एक बटा बारह भाग, ये कितना करता है, एक बटा पंद्रह भाग। ओके, तो राम प्लस में श्याम इज इक्वल टू, यहां बारह है यहां पंद्रह है, हमें पता है एच सी एफ कितना आ जाएगा, एलसीएम कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा। बारह पाँच साठ होता तो यहाँ पे पाँच आ गया, पंद्रह चौके साठ होता है तो यहाँ पे चार आ गया, पाँच और चार नौ बटा साठ भाग। अब ये तो निकल गया भैया भाग। अब इसे कंप्लीट करें तो तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, यानी तीन बटा बीस भाग। यानी अगर दोनों साथ मिलकर काम करें तो वो तीस बटा बीस भाग काम करते हैं। बट निकालना क्या है, कितने दिन में करते हैं। तो ये हमने जो भाग निकाला है ना, इस भाग को दोबारा उल्टा कर दीजिए, ये वर्क आ जाएगा। यानी बीस बटा तीन, ये कितना आ गया, ये काम आ गया, कितने दिन का आ गया, ये टोटल कितने दिन है उसका काम आ गया, ये भाग बन गया। अगर उसको उल्टा कर दे तो वो क्या बन जाएगा, टोटल काम बन जाएगा। देखिए ये एक दिन का कितना, एक बटा बारह भाग बन गया। अगर इसे उल्टा कर दे तो ये ए बारह क्या हो जाएगा कि ये काम बारह दिन में कर सकता है। तो ठीक है, इसको उल्टा कर दिया, तीन बटा बीस था उसको बीस बटा तीन लिख दिया। ठीक है, तीन छिके अठारह बच गए दो, यानी छह सही दो बटा तीन दिन के अंदर ये काम क्या कर देगा, कंप्लीट कर देगा। छह सही दो बटा तीन दिन के अंदर ये क्या कर देगा, दोनों मिलकर, ये दोनों मिलकर क्या कर देंगे, इस काम को कंप्लीट कर देंगे। अब अगर समझ में नहीं आया तो दूसरे सवाल की स्टेटमेंट समझिए, उससे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, क्योंकि पहला सवाल है ना, कभी किया नहीं होगा ऐसा। लेकिन अगले सवाल को अगर आप देखोगे तो आप बिल्कुल क्लियरली समझाओगे। तो ऐसे सवाल जो है आपके एग्जाम में आएंगे और बिल्कुल आएंगे, और घबराना नहीं है। आपके एग्जाम से पहले पहले मैं फुल टाइम की आपको क्लासेस दूंगा, फुल टाइम की क्लासेस दूंगा। लाइक तो कर दिया है लेकिन चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। सीता गीता वह रीता किसी कार्य को क्रमशः आठ दिन, दस दिन वह बारह दिन में पूरा कर सकती है। सीता गीता वह रीता, लिखिए, सीता गीता व रीता एक काम को आठ, दस या बारह दिन में समाप्त कर सकती है। ठीक है, ये ना एक दिन को कितने दिन में कार्य अपने अपने हिसाब से इन्होंने कह दिया कि ये आठ दिन में काम कर सकती है, ये दस दिन में कर सकती है, ये बारह दिन में कर सकती है। ठीक है, क्योंकि अलग अलग स्टेमिना होता है ना हर किसी का, कोई कम काम कर पाता है, कोई ज़्यादा काम कर पाता है, तो ये स्टेमिना यहाँ पे लिख दिया। ठीक है, अब कहता तो बताओ तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे। देखिए अब यहाँ पे हमें बता दिया कि सीता, गीता वह रीता तीन लड़कियां हैं और किसी काम को इन्होंने पकड़ लिया। एक ही है भी आठ दिन में कर सकती है, दूसरी है जो दस दिन में कर सकती है, तीसरी है जो बारह दिन में कंप्लीट कर सकती है। बट ये कह रहे हैं कि हम तीनों एक साथ मिलके काम करें तो इसको कितने दिन में कर सकते हैं, यहाँ पे ऐसे समझ सकते हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले देखेंगे कि सीता जो है ना वो एक दिन में कितना काम कर सकती है, एक बटा आठ भाग कर सकती है। एक दिन में कितना कर सकती है, एक बटा आठ भाग कर सकती है। इसके बाद आता था गीता। गीता जो है ना वो, वो कितना काम कर सकती है, एक बटा दस भाग कर सकती है। कितने दिन में, एक दिन में। इसी प्रकार से रीता एक दिन में कितना काम कर सकती है, एक बटा बारह भाग। हमने इसके भाग निकाल दिए, हमने इसका क्या निकाल दिया, भाग निकाल दिया। अब ये तीनों क्या कर दिया, ये तीनों जो है वो मिलकर काम करेगी, यानी सीता, गीता और रीता तीनों मिलकर काम करेगी। तो सीता प्लस में रीता प्लस में गीता तीनों जब जुड़ेंगी, स्टेप से चलते हैं, तीनों जब जुड़ेंगे तो एक तो काम करती है एक बटा आठ भाग में, एक काम करती है एक बटा दस भाग में, एक काम करती है एक बटा बारह भाग में। ठीक है, तो इसका टोटल भाग निकालेंगे, एक दिन का एवरेज निकालेंगे, वो कितना निकलेगा। ठीक है, तो यहाँ आठ है, यहाँ दस है, यहाँ बीस है, बारह है। तो इनका अगर आप देखें एलसीएम कितना आता है, क्या आता है डियर स्टूडेंट्स, एलसीएम कितना आता है। एलसीएम निकालेंगे तो आठ, दस और बारह ये तीनों एक कॉमन टेबल के अंदर आ जाए, वो कौन सा टेबल हो सकता है, वो कौन सा टेबल हो सकता है। ठीक है, हमें पता है, हाँ वन एटी लिख दें तो हो सकता है, क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है, वन एटी हो सकता है, और क्या हो सकता है, क्या नाइन्टी हो सकता है, नहीं हो सकता। ठीक है, तो आप इसका एलसीएम ले लेते हैं वन एटी, क्या ले लेते हैं वन एटी। तो यहाँ पे आठ ढाई वन एटी अगर एलसीएम लेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, वन ट्वेंटी में काम नहीं चलेगा क्या, वन ट्वेंटी में काम नहीं चलेगा।
बारह के टेबल में टेन पे ये जाएगा, आठ दहाई अस्सी होता है और पाँच पे फिर चालीस हो जाता है, आठ पाँच चालीस, तो ये वन ट्वेंटी भी तो आ सकता है, ठीक है। तो आप ले लेते हैं वन ट्वेंटी एलसीएम ले लेते हैं। हमें पता है एट टेन जा एट फिफ्टीन जा कितना होता है, यानी आठ से पंद्रह की गुणा करें तो कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो ये पंद्रह से गुणा, अच्छा दस के पहाड़े में वन ट्वेंटी बारह पे आएगा, बारह के पहाड़े में वन ट्वेंटी दस पे आएगा, यानी बारह दहाई एक सौ बीस, ठीक है। तो तीनों का टेबल को सोल्व करते हैं, S G R is equal to पंद्रह और बारह सत्ताईस और दस सैंतीस बटा एक सौ बीस, सैंतीस बटा एक सौ बीस, यानी ये सैंतीस बटा एक सौ बीस जो है ना वो एक दिन का कार्य का भाग आया है, यानी एक दिन में इतना काम का इन्होंने भाग कंप्लीट कर लिया। तो ये टोटल काम कितना हुआ, ठीक है, तो कुल काम जो है ना वो कितना हो गया, इसका उल्टा कर देंगे एक सौ बीस बटा सैंतीस, ये क्या हो जाता है, काम हो जाता है डेज के हिसाब से। इतने दिन में कुल काम बन जाता है, वो भाग नहीं बनता, काम बन जाता है, डेज बन जाते हैं। तो एक सौ बीस बटा सैंतीस इसको जब सोल्व करेंगे तब क्या आएगा, हमें सैंतीस का टेबल पढ़ना पड़ेगा, सैंतीस, ठीक है, चौहत्तर, एक सौ ग्यारह, आगे क्या जा सकता है, एक सौ ग्यारह के बाद तीन पे जाएगा, तो सैंतीस तीये एक सौ ग्यारह होते हैं और एक सौ ग्यारह यहाँ पे कितना बच गया, नौ बच गया, तो nine upon thirty seven, nine upon thirty seven, तीन दिन नौ बटा नौ बटा सैंतीसवां भाग दिन का इतने काम में उन्होंने इतने दिन में इन्होंने काम कर दिया। तीन दिन कंप्लीट है और नौ बटा सैंतीस भाग इसके साथ है, ठीक है। और नौ बटा सैंतीस जो भाग है वो घंटे के हिसाब से है, टाइम है, ठीक है, वो टाइम है। तो एक बात और ध्यान देनी है कि मैंने एक सौ बीस बटा सैंतीस लिख दिया, आपके ऑप्शन में नहीं मिलेगा क्योंकि आपके ऑप्शन में लगभग जो है ना मिक्स्ड फ्रैक्शन बनाया गया होगा। तो हमें फोकस करना है कि पहले ऑप्शन देखना है कि मिक्स फ्रैक्शन है या सीधा फ्रैक्शन है। अगर फ्रैक्शन है तो उस उत्तर का निशान लगा दीजिए, अगर मिक्स फ्रैक्शन है तो इस पे आइए। एक बात और बता देता हूँ, एक सौ बीस बटा सैंतीस या सैंतीस बटा एक सौ बीस, ये दोनों ऑप्शन उसके अंदर होंगे, यानी तीन सही नौ बटा सैंतीस भी होगा और दूसरे ऑप्शन के अंदर अगर कुछ बन रहा है तो वो भी इसमें होगा, ठीक है। सारे ऑप्शंस दिए जाएंगे, जो गलत होगा वो आप कैसे गलत कर सकते हो वो भी ऑप्शन दिया गया होगा, आप कैसे सही कर सकते हो वो भी ऑप्शन दिया गया होगा। तो इससे बचकर रहना है, यानी अपने टीचर्स से बच के रहना जो आपको एग्जाम बनाएंगे। तो पहले समझना है बारीकी से किसी चीज़ को, उसके बाद उसे करना है।
अगला सवाल, रमेश व नरेश किसी कार्य को छह दिन में पूरा कर सकते हैं। देखिए मैं ऐसे सवाल करा रहा हूं, हर सवाल में कुछ ना कुछ डिफरेंस आपको नजर आएगा, कुछ ना कुछ अलग चीज आपको नजर आएगी, ठीक है। समझिए, रमेश व नरेश किसी कार्य को छह दिन में पूरा कर सकते हैं। अब ये कह रहा है रमेश नाम का लड़का है और एक रमेश नाम का लड़का है, सॉरी सुरेश नाम का लड़का है, ये दोनों ना एक काम को मिलकर छह दिन में समाप्त कर सकते हैं। यदि अकेला रमेश उसे दस दिन में पूरा कर सकता है, यदि अकेला रमेश उसे दस दिन में समाप्त कर सकता है तो सुरेश उस काम को पूरा करने में कितना समय लेगा। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि अगर सुरेश और रमेश दोनों साथ मिलकर काम कर रहे हैं तो वो छः दिन में समाप्त कर रहे हैं। हमें पता चल गया कि रमेश प्लस में सुरेश जरा जो है ना एक बटा छः भाग एक दिन में काम को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये कह रहा है कि रमेश उसे दस दिन में समाप्त कर सकता है। देखो अगर रमेश उसे दस दिन में समाप्त अकेला कर सकता है या एक बटा दस भाग काम अकेला कर सकता है तो फाइंड द वैल्यू कि सुरेश उस काम को कितने दिन में कर सकता है, सुरेश उस काम को कितने दिन में कर सकता है। अब इस सवाल को याद करना है, इस सवाल में यही आंसर मिल गया। देखो कितना इजी है ये सवाल, यानी रमेश और सुरेश जो है ना एक काम को मिलकर कर करते हैं एक बटा छः भाग, और जब कह रहा है कि रमेश उसको एक बटा दस कर सकता है, यानी रमेश कितना कर सकता है, एक बटा दस कर सकता है, प्लस में क्या आ गया सुरेश, बराबर क्या आ गया एक बटा छः, तो यानी एक बटा छः क्या है टोटल काम है, उसमें से क्या घट जाएगा इधर से जाके रमेश का काम घट जाएगा। एस बराबर सिक्सटी इसका क्या होगा एलसीएम होगा, जब सिक्सटी इसका एलसीएम होगा तो यहाँ बचेगा छः दहाई और यहाँ छः, दस छिके साठ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, चार बटा साठ, यानी इसे काटेंगे तो दो बटा तीस, यानी एक बटा पंद्रह, एक बटा पंद्रह। अब एक बटा पंद्रह भाग तो सुरेश कर रहा है, तो कितने दिन में करेगा, पंद्रह दिन में करेगा, उसका उल्टा हो जाएगा ना, एक बटा पंद्रह का उल्टा क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। तो सुरेश उस काम को कितने दिन में कर सकता है, पंद्रह दिन में कर सकता है। जिस काम को रमेश दस दिन में कर सकता है, सुरेश पंद्रह दिन में कर सकता है। और अगर दोनों मिल जाएं, एक बटा दस प्लस में एक बटा पंद्रह, ये दोनों अगर मिलकर काम करें तो हमें पता है कि इसका एलसीएम लेंगे और एलसीएम आएगा तीस, दस तीय तीस और पंद्रह दूनी तीस, यानी पाँच बटा तीस, पाँच छः के तीस, यानी एक बटा छः, यानी सिक्स डेज, यानी सिक्स डेज, यानी दोनों मिलकर जब कर रहे हैं वो कितने दिन में कर रहे हैं, छः दिन में कर रहे हैं। अकेला अगर सुरेश कर रहा है तो पंद्रह दिन में कर रहा है, अगर अकेला रमेश कर रहा है तो दस दिन में उसे कर रहा है। ये हमें स्टेटमेंट के अंदर दे दिया था, है ना। ट्रिकी क्वेश्चन, ऐसे ट्रिकी क्वेश्चन आएंगे और ज़रूरी है ऐसे प्रश्नों को करना। लगातार हम आप, आपके साथ जुड़े रहेंगे, ठीक है, ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छा हो। और एक इन्फॉर्मेशन ज़रूर मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि इसका एग्ज़ाम जो आता है ना, एक फॉर्मेट के हिसाब से आता है, ईजी टू टफ। तो हमें पहले जितना इजी हम कर सकते हैं, जितने तरीके से हम उसको सॉल्व कर सकते हैं, उसे कंप्लीट कर देना है, उसके लिए कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। और जैसे जैसे आप स्टेप आगे बढ़ते जाओगे, उसके बाद आप जो मुश्किल सवाल होगा, जो आपसे नहीं हो रहा होगा, उसे पहले छोड़ दोगे कि भैया आपको लास्ट में देखेंगे अगर टाइम बचा तो, और फिर आप जो आते हैं उन्हीं प्रश्नों को करेंगे और बाद में निशान लगाए हुए उन प्रश्नों को जिनको आपने नहीं किया, टाइम बचता है तो करोगे, अगर टाइम नहीं बचता है तो उन प्रश्नों के आप हाथ भी नहीं लगाओगे। यही ज़रूरी है, तभी आप जो है कुछ सही अचीव कर सकते हो या सही कर सकते हो। अगला सवाल, रहीम, करीम वह सलीम किसी कार्य को चार दिन में पूरा कर सकते हैं। अब रहीम, एक रहीम नाम का लड़का है, एक करीम नाम का लड़का है और एक सलीम नाम का लड़का है। ये तीनों किसी कार्य को छह दिन में समाप्त कर सकते हैं। कितने दिन में कर सकते हैं? सॉरी, चार दिन में समाप्त कर सकते हैं, यानी तीनों का कार्य एक बटा चार भाग में हो जाएगा, एक दिन की एवरेज। ये स्टेटमेंट समझिए, क्योंकि टाइम आपके पास कम है तो उस टाइम के अनुसार आपको चलना है। रहीम, करीम और सलीम किसी कार्य को एक मतलब किसी कार्य को चार दिन में पूरा कर सकते हैं। दैट मीन्स अगर ये तीनों मिलकर काम कर रहे हैं तो इनकी एक दिन की एवरेज कितनी है, उस कार्य का एक बटा चार भाग, ठीक है, यानी एक दिन के अंदर उसका एक बटा चार भाग करेंगे, ठीक है।
अगले स्टेटमेंट में कहता है यदि रहीम वह सलीम उस कार्य को बारह दिन वह पंद्रह दिन में समाप्त कर सकते हैं। ये कह रहा है कि रहीम और सलीम, रहीम और सलीम इस कार्य को बारह वह पंद्रह दिन में समाप्त कर सकते हैं। यानी पहले नाम रहीम का था तो ये बारह दिन में, और बाद में नाम सलीम का था तो ये पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है। तो करीम उस काम को कितने दिन में समाप्त कर सकता है, हमें ये बताना है। तो बहुत ही इजी है, रहीम उस कार्य का एक बटा बारह भाग करता है, करीम हमें पता नहीं है तो हम के लिख देते हैं, प्लस में सलीम उस कार्य को एक बटा बारह भाग करता है, रहा टोटल ये रहा। अब रहे वाले काम के हिसाब से देखें तो ये आ जाएगा एक बटा चार में से इधर जाके एक बटा बारह माइनस, इधर जाके एक बटा पंद्रह माइनस, यानी ये जब घट जाएंगे तब ये सवाल सोल्व हो जाएगा। तो एक बटा चार माइनस में हम माइनस बाहर निकाल लेते हैं, इन दोनों को जोड़ देते हैं, इन दोनों को जोड़ देते हैं, माइनस बाहर हो गया ना, दोनों का जोड़ जो बन जाएगा वो माइनस हो जाएगा। तो एक बटा चार माइनस में अब यहाँ बारह पाँच साठ होता है और पंद्रह चौका साठ होता है, तो साठ हम एलसीएम ले लेते हैं, बारह पाँच साठ और पंद्रह चौके साठ, तो एक बटा चार माइनस में नौ बटा साठ, ये हमारे पास सॉल्यूशन आ गया। तो इसको हम कट कर सकते हैं किसके टेबल में, तीन के टेबल में, तीन तीन नौ और तीन दूनी छः, यानी एक बटा चार माइनस में तीन बटा में बीस, एलसीएम आ गया बीस, चार पाँच बीस होता है तो पाँच आ गया, और बीस एकम बीस होता है तो बीस ही आ गया, ठीक है। पाँच में से तीन गया दो बटा बीस, यानी is equal to one upon ten, one upon ten यानी एक बटा दस भाग, यानी दस दिन, यानी दस दिन। तो ये कितने दिन में काम कर सकता है? अकेला करीम दस दिन में उस काम को कर सकता है, अकेला रहीम बारह दिन में और सलीम पंद्रह दिन में। तो सोच के देखिए करीम की स्पीड कितनी ज़्यादा है, वो दस दिन में इसको सोल्व कर सकता है, काम को हल कर सकता है। समझ में आ रहा होगा, आ रहा है, सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके अंदर, इसी चैनल के अंदर बहुत ही चीज़ें अलग-अलग है, मोटिवेशनल इंग्लिश सीखने के लिए इसी चैनल पे हमने इंग्लिश स्टोरीज बनाई हुई है, जिसे folk talk, Folktale Store कहते हैं। और फोक टेल स्टोरी का मतलब होता है बड़ी मज़ेदार कहानियाँ, और इन कहानियों को सुनकर आप अंग्रेजी भी सीख सकते हैं, क्योंकि ये ओनली इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर है, और इंग्लिश लैंग्वेज की स्टोरीज आपके दिमाग में पहले ही आ जाएगी कि स्टोरी क्या है, फोटोज से आ जाएगी, थीम से आ जाएगी, और फिर आप उसे सीख सकते हैं। लेकिन अभी यहाँ पे ये वीडियोस, अ, जो है हमने डाली है ताकि आप इस चैनल के बारे में भी जानें, फोकटेल स्टोरीज भी आप इंटरेस्टेड से सुनें और इंग्लिश सीखने की कोशिश करें। आगे हम जल्द ही इस चैनल के ऊपर इंग्लिश स्टोरीज़ के माध्यम से आपको ग्रामर सिखाने की कोशिश करेंगे। तो वो काम चल रहा है, तब तक हम फोकटेल स्टोरीज ही ला रहे हैं, जिनमें कहानियाँ राजा महाराजाओं की होगी या कोई, अ, ट्रेंडिंग में चल रहे किसी किस्से की होगी या अलग-अलग बातें।
अगला सवाल है, थोड़ा सा इससे डिफरेंट है क्योंकि अभी हम इसी पे काम करेंगे। अभी सिर्फ हम टाइम और, और वर्क के चैप्टर पे ही बात करेंगे ताकि वो पक्का हो जाए, ठीक है। और देखते हैं अगर इसमें टाइम ज़्यादा लगता है, घंटे के आसपास लगता है, तो हम अलग-अलग चैप्टर के हिसाब से इनकी वीडियोस बना देंगे, क्योंकि हो सकता है एक घंटा लग जाए। तो हम, हमने जो तीन चैप्टर्स के प्लान बनाए हैं जिसमें टाइम, स्पीड, एज रिलेशन, तो उन सभी चैप्टर्स को अलग-अलग कर देंगे, अलग-अलग फॉर्मेट में कर देंगे। लेकिन फ़िलहाल कोशिश यही है कि तीनों चैप्टर्स को एक साथ बनाएं। अगला चैप्टर, अगला सवाल, सॉरी, ए और बी किसी कार्य को चार दिन में बी और सी, यानी ए और बी किसी कार्य को चार दिन में समाप्त कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, ए और बी किसी कार्य को चार दिन में समाप्त कर सकते हैं, बी और सी छह दिन में तथा ए और सी आठ दिन में पूरा कर सकते हैं। आठ दिन में पूरा कर सकते हैं। तो बताओ ए, बी और सी तीनों मिलकर उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं। देखिए हमारे पास तीन लोग हैं, ए, बी एंड सी, और दोनों के तीनों के तीनों की एक टीम बनी हुई है। कभी वो एक बी के साथ काम कर रहा है, कभी बी सी के काम साथ काम कर रहा है, कभी सी ए के साथ काम कर रहा है। ये तीनों अलग-अलग इस फॉर्मेट में उसी काम को कर रहे हैं या करने की उनके अंदर काबिलियत है। लेकिन हम कहते हैं कि यार तीनों ही कर लो ना, कभी दो आओगे, कभी वो दो आओगे, कभी वो दो आओगे। तो हम कह रहे हैं कि तीनों एक साथ मिलके काम करो। अब उनके काम की कैपेबिलिटी या फिर जो भी स्टेमिना है उनके हिसाब से वो कितने दिन में काम कर सकते हैं, उन तीनों को मिलाकर वो कितने दिन में कर सकते हैं, वो हमें निकालना है। हमें सबसे पहले तो ये देखना है ए और बी है ना, ए प्लस में बी, जब ये काम को कर रहे हैं तो कितने दिन में कर रहे हैं, चार दिन में कर रहे हैं, यानी एक दिन में कितना भाग कर रहे हैं, एक बटा चार भाग कर रहे हैं, एक बटा चार भाग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, एक बटा चार भाग कर रहे हैं।
इन सेकंड केस में क्या है, बी और सी, बी और सी है ना एक साथ मिलकर छह दिन में उसका काम कर रहे हैं, यानी एक बटा छह भाग कर रहे हैं। उसी प्रकार से ए और सी मिलकर काम कर रहे हैं तो एक बटा आठ भाग काम कर रहे हैं, एक बटा आठ भाग काम कर रहे हैं। अब कह रहा है तीनों को मिला दीजिए, यानी तीनों एक साथ मिलेंगे तो तीनों समीकरण है ये एक, ये दो, ये तीन, तीनों समीकरण को मिलाइए, ए और बी और सी की एवरेज निकल जाएगी कि कितने दिन में काम कर सकते हैं। जैसे कि ए प्लस में बी प्लस में बी प्लस में सी प्लस में ए प्लस में सी, ये तीनों काम कर रहे हैं और ये क्या होगा, एक बटा चार भाग प्लस में एक बटा छः भाग प्लस में एक बटा आठ भाग प्लस में एक बटा आठ भाग। ठीक है, तो यहाँ पे ए कितनी बार है, दो बार है, बी कितनी बार है, दो बार है, सी कितनी बार है, दो बार है, तो यानी दो ए प्लस दो बी प्लस दो सी बराबर ये एलसीएम ले लीजिए यहाँ से। चार छः और आठ के टेबल में अगर कुछ कॉमन है तो वो है ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो हमने ट्वेंटी फोर एलसीएम ले लिया, चार छः के चौबीस होता है, छः चौके चौबीस होता है, आठ तीय चौबीस होता है। ठीक है, तो यहाँ पे दो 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 कॉमन आ गया, तो यहाँ बच गया A plus B plus C is equal to छः और चार दस और तीन तेरह बटा चौबीस। और यहाँ पे ये इधर जाके क्या हो गया, डिवाइड में हो गया, क्योंकि मल्टीप्लाई वाली चीज़ क्या है, डिवाइड में हो जाती है। तो तेरह बटा चौबीस दूनी कितना हो जाता है, अड़तालीस, यानी तीनों साथ मिलकर तेरह बटा अड़तालीस भाग काम कर सकते हैं, यानी अड़तालीस बटा तेरह दिन काम कर, दिन में काम कर सकते हैं। ठीक है, तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है ना, तेरह तिया उनतालीस, तो तेरह तिया उनतालीस बच गए कितने, नौ बच गए बटा तेरह डेज। इतने दिन के अंदर वो क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। इतने दिन के अंदर क्या कर सकते हैं, वो उस काम को कर सकते हैं। तो ये था हमारा सवाल जो हमने आगे इसको किया है। इसके बाद अगले सवाल को देखते हैं।
ऐसी क्लास होती है जो लंबी क्लास होती है। कई बच्चे सोच रहे होंगे कि लंबी क्लास धीरे धीरे अच्छी क्यों नहीं लगती, इसीलिए नहीं लगती डियर। अगला सवाल इससे काफ़ी डिफरेंट है, काफ़ी अच्छा सवाल है, और डिफरेंट इसलिए है कि उसको उस रेसो में बना दिया। किसमें डिवाइड कर दिया डियर स्टूडेंट्स? रेसो में डिवाइड कर दिया। जैसे कि सवाल सुनिए आप, सुरेश, महेश और दिनेश किसी कार्य को क्रमशः, सुरेश, रमेश व दिनेश किसी कार्य को क्रमशः जो भी है बारह दिन, पंद्रह दिन व अठारह दिन में पूरा कर सकते हैं। बारह, पंद्रह और अठारह दिन में समाप्त कर सकते हैं। यदि तीनों को कुल मजदूरी उनतीस सौ साठ रुपये मिलती है, यानी यदि तीनों को कुल मजदूरी उनतीस सौ साठ रुपये मिलती है तो बताओ प्रत्येक को कितनी मजदूरी मिलेगी? तो बताओ प्रत्येक को कितनी मजदूरी मिलेगी, यानी हर किसी को मजदूरी कितनी मिलेगी भैया? हमें एक बात तो क्लियर करनी है सबसे पहले। इस तरह का सवाल आ जाए इसका मतलब सुरेश की बात है ना ये हो रही है, रमेश की बात ये हो रही है और दिनेश की बात ये हो रही है। यानी सुरेश जो है ना वो उस काम को कितने दिन में कर सकता है? बारह दिन में कर सकता है, यानी एक बटा बारह भाग, ठीक है। इसी प्रकार से रमेश जो है ना एक बटा पंद्रह भाग। इसी प्रकार से क्या दिनेश जो है ना वो कितना कर सकता है? एक बटा अठारह भाग। ये तीनों मिलकर एक दिन में कितना कर सकते हैं? S R D, Suresh, Ramesh और दिनेश इज इक्वल टू एक बटा बारह प्लस में एक बटा पंद्रह प्लस में एक बटा अठारह। इन तीनों का एलसीएम ज्ञात करना है, इन तीनों का एलसीएम ज्ञात करना है। क्या करना है डियर स्टूडेंट्स? एलसीएम ज्ञात करना है। और एलसीएम होता है एक सांझी संख्या। क्या होती है? एक सांझी संख्या। वो कैसे निकालेंगे? बारह, पंद्रह और दस, सॉरी अठारह। इसका एलसीएम क्या बनेगा? वन एटी। बारह के पहाड़े में एक सौ अस्सी आएगा, क्योंकि बारह दहाई एक सौ बीस और बारह पाँचे साठ, साठ पंद्रह पे कितना आ गया? एक सौ अस्सी आ गया। पंद्रह पंद्रह के टेबल में देखें तो आ, ये कितना आ जाएगा, बारह पे आ जाएगा। और अगर आप अठारह के टेबल में देखें तो ये दस पे आ जाएगा। यानी इसका कॉमन जो बनेगा, एलसीएम जो एच जो निकलेगा वो क्या निकलेगा, वो निकलेगा बारह के पहाड़े में तो आ रहा है कितना, पंद्रह, अनुपात पंद्रह के पहाड़े में कितने पे आ रहा है, बारह पे, अनुपात अठारह के पहाड़े में कितना आ रहा है, दस। ये अनुपात निकल गया इस काम का। क्या निकल गया, इस काम का। जो एलसीएम निकालते हैं ना, वो अनुपात जो निकलता है मल्टीप्लीकेशन के बाद, एलसीएम तो 180 है, एलसीएम तो 180 है, वो कैसे आया, इन अनुपातों के माध्यम से आया जो ऊपर बन रहा है। और जब इसे निकालते हैं तब हमें इस काम का भाग का पता लग जाता है, कार्य भाग का पता लग जाता है, उसकी प्रतिशतता का पता लग जाता है, ठीक है, अनुपात का पता लग जाता है। तो तीनों अनुपात का योग कर लेंगे। क्या कर लेंगे, योग कर लेंगे। यानी तीनों अनुपातों का योग कितना आएगा, बराबर पंद्रह प्लस में बारह प्लस में दस is equal to thirty seven. ये हमारे पास क्या आ गया, इनका योग आ गया। अब बहुत ही आसान सवाल रह गया। क्या रह गया कि ये कितने भाग कर रहा है, बारह, यानी जो सुरेश है वो कितना काम कर रहा है, बारह, यानी कितने दिन में कंप्लीट कर रहा है, बारह दिन में कंप्लीट कर रहा है, ठीक है। इसका कैसे निकालोगे, देखिए हमें पता है ये क्या है, पंद्रह, ये क्या है, पंद्रह, क्या है, पंद्रह। टोटल जो अपन ने परसेंटेज निकाले हैं, टोटल जो अपन ने परसेंटेज निकाले हैं, अनुपात निकाले हैं, वो कितना है, सैंतीस। गुणा में इनको कितने रुपए मिले थे, उनतीस सौ साठ। अब ये समझिए, आप यहां से गलत कर सकते हैं, इसको देख के गलत कर सकते हैं, नहीं करना। ये जिसका अनुपात जिसके हिसाब से निकला है ना, कि इससे बारह से पंद्रह की मल्टीप्लाई करेंगे तब एक सौ अस्सी आएगा, पंद्रह की बारह के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तब एक सौ अस्सी आएगा, अठारह की दस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तब एक सौ अस्सी आएगा। अनुपात के हिसाब से क्या मिलते हैं इनको, पैसे मिलते हैं। अनुपात के हिसाब से क्या मिलते हैं इनको, पैसे मिलते हैं। जो मजदूरी मिलती है वो किसके हिसाब से मिलती है, अनुपात के हिसाब से मिलती है। किसके हिसाब से मिलती है, अनुपात के हिसाब से मिलती है। तो हम पंद्रह, बारह और दस के रेशो को समझेंगे, पंद्रह, बारह और दस के रेशो को समझेंगे। तो ये पंद्रह वाला है ना, ये किसके अंदर में आता था, सुरेश के अंडर में आता था। तो ये सुरेश का जो है ना टोटल मजदूरी निकल जाएगा। अनुपात से क्या है, सुरेश की टोटल मजदूरी निकल जाएगी। तो मजदूरी कितनी आ जाएगी, सैंतीस के टेबल में ये कैंसिल हो जाएगा। अब है ना किसी को टेबल ना आए ना, वो एक काम कर सकते हो, सात का पहाड़ा पढ़ लो, सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस, सात पंच पैंतीस, सात छः के बयालीस, सात सात उनचास, सात आठ छप्पन, यानी आठ पे छप्पन जा रहा ना, तो दो सौ छियानवे कितने पे जाएगा, आठ पे जाएगा, अस्सी आ गया। पंद्रह आठ कितना होता है, पंद्रह चौके कितना होता है, साठ, पंद्रह आठा कितना हो गया, एक सौ बीस, यानी बारह सौ रुपये। अब है ना इस पैसे में से सुरेश का कितना पैसा है भैया, बारह सौ रुपये है। अब निकालिए किसका, अब निकालिए रमेश का। रमेश का अनुपात कितना आया था, बारह आया था, बटा में कितना है, सैंतीस है, गुणा में कितना है, उनतीस।
सौ साठ रुपये है। तो ये कटेगा तो उतने पे ही, अस्सी पे ही कटेगा, अस्सी गुणा बारह, ठीक है, बारह आठा छियानवे, सॉरी आठ दूनी सोलह, एक, हाँ बारह आठ छियानवे, नौ सौ साठ रुपये, नौ सौ साठ रुपये। मैं वैसे इसमें इसमें कंफ्यूज हो गया था, जीरो था यहाँ पे, नौ सौ साठ रुपये। अब रह गया अठारह, अठारह, अठारह का कितना बन रहा है, दस बन रहा है, तो दस बटा में टोटल कितना है अनुपातों का योग सैंतीस है, गुना में कितना है उनतीस सौ साठ है, सैंतीस से कितने पे कटेगा, हाँ जी आठ पे कटेगा, अस्सी, कितने पैसे आ गए आठ सौ रुपये। तो सबसे ज्यादा किसको रुपये आया, सुरेश को, उसके बाद रमेश को, उसके बाद दिनेश को। ये इनके टोटल मनी मनी निकल गया। अभी इनको इतनी सैलरी या इन, इनको इतनी मजदूरी जो है इस काम की वो मिल रही थी। और कितना आसान है इसको निकालना। और इस टाइप का सवाल आ जाए जिसमें मजदूरी दी गई हो, काम की वैल्यूज़ दी गई हो, तो उनके अनुपात निकालनी है और उनके अनुपातों के साथ उनकी मजदूरी की मल्टीप्लिकेशन करनी है विद डिवाइड उस अनुपातों का योग, उनके साथ उनको क्या कर देना है, भाग कर देना है। क्या कर देना है डियर स्टूडेंट्स, भाग कर देना है। बहुत ज़रूरी सवाल है ये, बहुत ज़्यादा ज़रूरी सवाल है, ठीक है। और एग्जाम में आता है ये सवाल, एग्जाम में ज़रूर आएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए डियर स्टूडेंट्स, राम किसी कार्य का के एक बटा तीन भाग को पांच दिन में, राम है, राम किसी कार्य का एक बटा तीन भाग पांच दिन में, हरि उस कार्य का एक बटा चार भाग चार दिन में, हरि उस कार्य का एक बटा चार भाग चार दिन में पूरा कर सकते हैं। बताओ दोनों मिलकर उसे कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। ये कह रहा है बताओ दोनों मिलकर उसे कितने दिन में पूरा कर सकते हैं? इस सवाल को हल्के में नहीं लेना है। ये मत सोचना कि एक बटा तीन और एक बटा चार को जोड़ दिया काम कंप्लीट हो गया, नहीं होगा, नहीं होगा। ठीक है, ट्रिकी क्वेश्चन है। क्या है? ट्रिकी क्वेश्चन है और इसे समझना पड़ेगा। ठीक है, क्या करना पड़ेगा? इसे समझना पड़ेगा। राम है ना, कोई काम है उसका एक बटा पांच भाग है ना, सॉरी एक बटा तीन भाग है ना, वो उस कार्य का क्या कर रहा है? पांच दिन में कर रहा है। क्या कर रहा है? पांच दिन में कर रहा है। तो एक भाग उस कार्य का कितने दिन में कर सकता है? पांच या पंद्रह दिन में कर सकता है। क्या कर सकता है? पंद्रह दिन में कर सकता है। ऐसा हो सकता है क्या? हो सकता है। लेकिन यहां पे क्या करना है, इसको इसी भाषा के अंदर करना है, जिस स्टेटमेंट के हिसाब से हम चलते आ रहे थे उसके हिसाब से करना है। क्या करना है? ठीक है, उसके हिसाब से करना है। एक बटा तीन भाग क्या कर, एक बटा तीन भाग काम जो है ना वो कितने दिन में कर रहा है? पांच दिन में कर रहा है। कौन कर रहा है? राम, किसी कार्य को। ठीक है, अब यहां पे एक चीज समझनी है, अगर वो एक बटा तीन भाग उस कार्य का पांच दिन में कर रहा है, that means एक बटा पांच भाग कर रहा है, और हम इसे दिन में कन्वर्ट कर देंगे इधर, तो दिन आ जाएगा, एक दिन का जो काम है ना वो कितना आ जाएगा, एक बटा तीन गुणा में एक बटा पाँच। इसको डिवाइड करेंगे, क्योंकि इसको दिन जब बनाएंगे ना तो ये एक बटा तीन भाग था ना वो तीन दिन बन जाएगा। एक बटा तीन भाग था ना, ये देखो एक बटा तीन भाग कितने दिन में कर रहा है, पाँच दिन में कर रहा है। तो एक बटा तीन दिन में कितना कार्य कर रहा है, एक बटा पाँच भाग कर रहा है। तो एक दिन में कितना कार्य करेगा, ये करेगा। तो हमने इसको उल्टा लिख दिया, क्या लिख दिया, उल्टा लिख दिया। तो उसका एक दिन का कार्य जो है ना वो कितना आ गया, एक बटा पंद्रह भाग। इसी प्रकार से हरि की बात करें तो हरि का जो है ना वो एक बटा चार भाग क्या है, चार दिन में। तो हम लिखेंगे चार दिन में है एक बटा चार भाग काम, और एक दिन में कितना होगा, तो ये इधर आके डिवाइड में हो जाएगा एक बटा सोलह भाग, एक बटा सोलह भाग। यहां हमने समझ लिया। तो दोनों मिलकर जब काम करेंगे तो सीधी सी बात है एक बटा सोलह प्लस में एक बटा पंद्रह, एक बटा सोलह प्लस में एक बटा पंद्रह, दोनों मिलकर जब काम करेंगे, समझ में आ रहा है ना। तो जब दोनों को जोड़ेंगे इकतीस बटा दो सौ चालीस आएगा। जब दोनों को जोड़ेंगे तो इसका एलसीएम आएगा दो सौ चालीस और ऊपर आ जाएगा इकतीस, यानी पंद्रह गुना में सोलह। ठीक है, तो इसका अगर आप सही से करें तो दो सौ चालीस बटा इकतीस दिन आ जाएगा, ये तो भाग था। ठीक है, जब इसे सॉल्व करेंगे, जब इसे सॉल्व करेंगे मिक्स फ्रैक्शन के अंदर निकालेंगे सात सही तेईस बटा इकतीस, सात सही तेईस बटा इकतीस तीन।
यानी सात दिन तेईस बटा इकतीस घंटे, इसे इसे बोलते हैं। ठीक है, तो ये इस चैप्टर के अंदर हम इतने ही प्रश्न करेंगे और इतने ही टाइप के प्रश्न अलग-अलग आते हैं, यही टाइप बनता है इन क्वेश्चंस का। ठीक है, और अभी हम एवरेज जो है, अगला चैप्टर जो है जिसका नाम है एवरेज, उसके बारे में पढ़ेंगे। क्या करेंगे? उसके बारे में पढ़ेंगे। किसी स्टूडेंट को चाय पीनी है ना, तो आ सकता है, अभी भी आधा गिलास है, थोड़ा दे दूंगा मैं आपको। ठीक है, अब इसकी एवज में ज़रूरी हो जाता है कुछ क्वेश्चन को समझना। तो जिसके पास बुक है उनके पास बहुत से ऐसे क्वेश्चन दिए हुए हैं इस चैप्टर के, वो वहां से कर सकता है। अगला चैप्टर है एज रिलेशन। एज रिलेशन, आयु से रिलेटेड जो भी प्रश्न होंगे एज रिलेशन के, आयु संबंधी के, वो भी एग्जाम में आते हैं। आप चेक कर सकते हैं, अपना एग्जाम खोल के देख सकते हैं। ठीक है, तो वो भी आते हैं और वो भी करने हैं। क्या करने हैं? उनको भी करना है। अनु वह प्रिया की आयु का अनुपात पांच अनुपात तीन है। एक अनु नाम की लड़की है और एक प्रिया नाम की लड़की है, दोनों की आयु का अनुपात, बहुत जरूरी चैप्टर है ये, पांच अनुपात तीन है, पांच अनुपात तीन है। यदि दोनों की वर्तमान आयु का योग चालीस वर्ष हो, यदि दोनों की वर्तमान आयु का योग चालीस वर्ष हो, वर्ष नहीं होता वर्ष होता है, ये वर्ष ही होता है, वर्ष ही होता है। तो प्रिया की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो प्रिया की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। अब ये कह रहा है, सबसे पहले तो ये समझना है, अनु और प्रिया नाम की दो लड़कियां, दोनों की आयु का अनुपात क्या है। अनुपात का मतलब क्या होता है, हम किसी ना किसी से उम्र में दुगने, तिगुने, पांच गुने, आठ गुने छोटे, कम, माइनस, प्लस होते हैं। जैसे कि मेरी उम्र अगर मान के चलो बीस साल है और आप पढ़ रहे हैं, आपकी उम्र पंद्रह साल है, तो हमारी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा? हमारी आयु का अनुपात ये हो जाएगा बीस अनुपात पंद्रह यानी चार अनुपात तीन।
चार अनुपात तीन, क्योंकि ये पाँच के टेबल में कट जाएगा, पाँच सौ के बीस और पाँच तीन पंद्रह। तो ये हमारी आयु का क्या बनता है? अनुपात। क्या बनता है? अनुपात। इसे बोलते हैं अनुपात बनना। ठीक है। दूसरी बात, वर्तमान मतलब फिलहाल उसकी आयु का योग कितना है? चालीस वर्ष है। तो हमें दोनों की आयु का योग का अनुपात पता है, पाँच अनुपात तीन है। ठीक है, ये मैंने एग्जाम्पल बताया है। तो माना अनु की वर्तमान आयु, हमें वर्तमान आयु माननी पड़ेगी कि इसकी वर्तमान आयु ये है, उसकी वर्तमान आयु ये है। तो अनु की वर्तमान आयु हम मान लेते हैं कि कितनी है, पाँच एक्स है। कितनी है? पाँच एक्स है। तो पहले अनु है तो पहले अनु को ही लेंगे। ठीक है, और माना प्रिया की जो वर्तमान आयु है वो हम मान लेते हैं कितनी है, तीन एक्स है। अब ये कह रहा है कि वर्तमान के अंदर दोनों की आयु का योग जो है ना वो कितना है, चालीस है। यानी पाँच एक्स प्लस में तीन एक्स दोनों को अगर जोड़ें तो वो कितना है, चालीस है। पाँच और आठ कितना होता है, सॉरी पाँच और तीन कितना होता है, आठ एक्स बराबर कितना है, चालीस है। एक्स बराबर कितना है, चालीस बटा आठ है, क्योंकि ये गुणा में इधर के मल्टीप्लाई में। आठ पाँच कितना होता है, चालीस। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, पाँच। एक्स की वैल्यू क्या आ गई, पाँच आ गई। अब पाँच क्या है, एक्स की वैल्यू है। तो अगर यहाँ पे पाँच की वैल्यू को, एक्स की वैल्यू को पुट करें तो कितना आ गया, पच्चीस, और यहाँ पे पुट करें तो तीन पंद्रह। अब देखिए वर्तमान में अन्नू की आयु कितनी है, पच्चीस साल है। प्रिया की आयु कितनी है, पंद्रह साल है। यहाँ पे क्या करना है, प्रिया की आयु ज्ञात करनी है। कितनी साल आएगी आंसर में, पंद्रह साल। कितनी साल आएगी आंसर में, पंद्रह साल आएगी। कितना आसान है एज रिलेशन चैप्टर, इसी तरीके से बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है, और इसे हम कंप्लीट करेंगे। कुछ बच्चे शुरू में बोल रहे थे कि सर का मूड नहीं लगता, कि बीच में बोल रहे हैं कि नहीं हो पाएगा या होगा तो देखेंगे, तो क्या होगा। सुरेश व मुकेश की आयु का अनुपात सात अनुपात चार है। एक सुरेश है और एक है मुकेश की आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच है। इनकी अनुपात है ना आयु का, वो कितना है, चार अनुपात पाँच है, सॉरी सात अनुपात चार है, सात अनुपात चार है। यदि सुरेश की आयु मुकेश से अठारह वर्ष अधिक हो, अब ये कह रहा है यदि सुरेश की आयु मुकेश से अठारह वर्ष अधिक है तो तो बताओ मुकेश की आयु क्या है? तो मुकेश की आयु ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। अनुपात के हिसाब से चलते हैं। सुरेश और मुकेश का अनुपात कितना है? सात अनुपात चार है। तो सुरेश की वर्तमान आयु जो है हम मानेंगे वो कितनी मानेंगे? सात एक्स मानेंगे। क्या मानेंगे? सात एक्स मानेंगे। मुकेश की वर्तमान आयु कितनी मानेंगे? चार एक्स मानेंगे। क्या मानेंगे? चार एक्स मानेंगे। किससे मानेंगे? जो हमें अनुपात दिया है ना उसी से मान लेंगे। जो पहले है तो उसको पहले के साथ मान लेंगे, दूसरा है तो उसको दूसरे के साथ मान लेंगे। क्या मान लेंगे? वर्तमान आयु मान लेंगे, फिलहाल जो आयु है। भूत, भूत, भविष्य और वर्तमान, तीन चीजें होती है। तो यहाँ पे भूतकाल की भी बात हो सकती है, भविष्य की भी बात होती है, लेकिन हम हर स्थिति को कहाँ लेके आएंगे? वर्तमान में, फिलहाल में लेके आएंगे, तभी हमारा सवाल सही होगा। ठीक है, तो हमें वर्तमान आयु इनकी पता लग गई। अब ये कह रहा है सुरेश की आयु मुकेश से कितनी ज्यादा है? अठारह वर्ष ज्यादा है। यानी सुरेश की आयु मुकेश से ज्यादा है अठारह वर्ष। तो यानी अगर सुरेश की आयु मुकेश से अठारह वर्ष ज्यादा है तो that means is equal to eighteen. ये अठारह की क्या आ जाएगा? बराबर आ जाएगा जब इसे माइनस करेंगे। ऐसी बात है ना। अब कैसे बताता हूं, अगर मेरी आयु अट्ठाईस वर्ष है और आपकी आयु जो है दस वर्ष है और मैं कहूंगा कि मैं आपसे अठारह साल ज़्यादा हूं, that means हमारी उम्र को घटा देंगे तब वो कितना ज़्यादा आ जाएगा? उतना ही ज़्यादा आ जाएगा, उतना ही ज़्यादा आ जाएगा। तो हम क्या कर रहे हैं? घटा रहे हैं, वो उतना ही उसकी वैल्यू आनी चाहिए। तो यानी सुरेश की आयु कितनी है वर्तमान में? सात एक्स, तो इसकी क्या है? चार एक्स बराबर क्या आएगा? अठारह। सात में से चार गए तीन एक्स बराबर क्या आएगा? अठारह। एक्स बराबर क्या आएगा? तीन एकम तीन, तीन छः के अठारह, छः। हमें किसकी आयु निकालनी थी? मुकेश की निकालनी थी। छः गुणा में चार एक्स, चार एक्स की वैल्यू छः, छः चौके चौबीस। हमें पता है मुकेश की आयु कितनी है फिलहाल चौबीस वर्ष है। अगर आप सुरेश की बात करें तो सात छः के बयालीस, अगर बयालीस में से चौबीस मुकेश की आयु को घटाएं तो ये आ जाएगा अठारह वर्ष, यानी इक्वल आ गया। तो यहाँ पे मुकेश की आयु निकालनी थी, कितना था? चौबीस, इसका आंसर आ जाएगा। मुकेश की आयु कितनी आ जाएगी? चौबीस आ जाएगी। मुकेश की आयु कितनी आ जाएगी डियर स्टूडेंट्स? चौबीस आ जाएगी। अगला सवाल, चंचल व सुप्रिया की आयु का अनुपात तीन अनुपात दो है। दो लड़कियां हैं, एक का नाम है चंचल, एक का नाम है सुप्रिया। सुप्रिया दोनों को आयु का अनुपात जो है वो कितना दिया हुआ है? तीन अनुपात दो दिया गया है। तो हम लिख लेते हैं तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो ये दिया गया है।
यदि दोनों की आयु का गुणनफल चौपन वर्ष हो, ये कह रहा है कि इन दोनों की आयु का जो गुणनफल है ना वो कितना आता है, चौपन वर्ष आता है। कितना आता है, चौपन वर्ष आता है, चौपन वर्ष आता है। क्या आता है, दोनों के आयु का गुणनफल का योग। चंचल की आयु चार वर्ष क्या होगी। अब ये कह रहा है ये आता है, ठीक है, कब आता है, वर्तमान की बात है, तो ये कहता है चार वर्ष बाद चंचल की आयु जो है ना वो हमें ज्ञात करके दिखा दीजिए कि चार साल बाद में वो कितनी बड़ी हो जाएगी। तो हम यहां से वही काम करेंगे जो वहां से वही काम कर रहे थे। ओके, क्या, हाँ वही हम मान लेंगे कि इसकी वर्तमान आयु तीन एक्स है और इसकी वर्तमान आयु दो एक्स है। दोनों का गुणनफल कितना है, चौपन है, यानी तीन एक्स की गुणा करेंगे दो एक्स से, वो किसके बराबर है, चौपन से। कैसे आया, क्योंकि दोनों का गुणनफल बोला है इसने स्टेटमेंट में। तीन दूनी छह होते हैं, एक्स गुना एक्स, एक्स की पावर दो हो गया बराबर चौपन है। छह एकम छह, छह नहीं में चौपन। अब यहां से स्क्वायर को हटाएंगे तो यहां क्या लगाएंगे, रूट लगाएंगे। हमें पता है प्लस माइनस में होता है, लेकिन आंसर प्लस में आएगा, किसी की आयु पांच माइनस में तो नहीं होती ना। तो x बराबर आ जाएगा रूट तीन को क्या लिख सकते हैं, रूट नौ को तीन गुना तीन, यानी तीन को बाहर निकाल दीजिए। x की वैल्यू कितनी आ गई, तीन आ गई। ठीक है, यहाँ पे हम पुट कर देंगे और वैल्यू किसकी निकालनी है, चंचल की निकालनी है। चंचल की तीन गुणा एक्स है, तो तीन गुणा एक्स यानी तीन तीन नौ वर्ष। फिलहाल उसकी आयु कितनी है, नौ वर्ष है। ऑप्शन में क्या दिया होगा, नौ वर्ष दिया होगा, रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि चार वर्ष बाद निकालनी है, तो चार वर्ष बाद यानी चार साल जोड़ देंगे, नौ और चार तेरह वर्ष, ये इसका आंसर आ जाएगा। इतना इजी है एवरेज को, एज रिलेशन को निकालना, इसको एवरेज ही बोलते हैं वैसे, इतना इजी है। और एज रिलेशन के ऊपर प्रश्न आता ही आता है, एज रिलेशन के ऊपर प्रश्न आता ही आता है। अगला सवाल, सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है। हर बार हर चीज में चेंज आ जाता है, ठीक है, तो मैं जो सवाल करवा रहा हूं हर बार चेंज आएगा उनमें, और चेंज जरूरी है क्योंकि उस चेंज पर ही डिपेंड करता है कि आप उस प्रश्न को कैसे हल करोगे, आपसे वो हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, या उसका जवाब ये होगा कि तुमसे नहीं हो पाएगा। बट मेरे हर स्टूडेंट्स को मैं ये कहूँगा कि हमसे सब कुछ हो पाएगा। सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है। सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है। अब इसमें चेंज देखिए क्या है, चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात दो अनुपात एक हो जाएगा। चार वर्ष बाद की बात कर दी, चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात दो अनुपात एक हो जाएगा। सीता की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। क्या करनी है? सीता की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। फोकस मत करना कि कैसे लिखा जा रहा है, जल्दी में लिखा जा रहा है। पहले इन्होंने अनुपात बोला, फिर चार वर्ष बाद यानी भविष्य की बात बोली, फिर पूछ लिया वर्तमान में ही आयु बता दो हमको। तो हम वर्तमान में आयु मान लेते हैं कि वर्तमान में उसकी आयु है ना, सीता पहले है तो सीता की वर्तमान आयु क्या होगी, एक्स। अच्छा, उसके बाद में क्या है, गीता, तो गीता की वर्तमान आयु क्या होगी, सॉरी सात एक्स और इधर इसकी तीन एक्स। क्लियर है? अब कह रहा है चार वर्ष बाद, क्या कह रहा है, चार वर्ष बाद, यानी सीता चार वर्ष बाद में चार साल बड़ी हो गई, गीता भी चार वर्ष बाद में चार साल बड़ी हो गई। आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, दो अनुपात एक। क्या हो जाएगा, दो अनुपात एक। अब जब इन आयु का अनुपात निकालेंगे तो अनुपात कब निकलता है भैया, जब भाग करते हैं। यानी इस सवाल को हल करेंगे, सात एक्स प्लस में चार बटा में तीन एक्स प्लस में चार बराबर कितना आ गया, दो अनुपात एक। ये तब होता है जब चार वर्ष बाद उसका अनुपात बने, यानी उनका भाग किया जाए। अब सीता की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है तो ये इधर भाग हो जाएगा, ये इधर हो जाएगा गुणा, तो एक के साथ ये करेंगे तो ये तो सेम आ गया, तीन के साथ दो की करेंगे तीन दूनी छः एक्स, चार दूनी आठ, ठीक है, सात एक्स इधर आके छः एक्स तो माइनस हो गया, इधर आठ में से चार एक्स, चार जो है माइनस हो गया, सात एक्स में से छः एक्स गया एक्स, आठ में से चार गया चार, तो value of x is equal to four. किसी को समझ में नहीं आ रहा, क्रॉस मल्टीप्लाई की है जो सातवीं आठवीं में छठी में करते आ रहे हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद एक्स की वैल्यू निकाली है, ठीक है, एक्स की वैल्यू कितनी आई है, फोर आई है। किसी को समझ में ना आया हमें बताइए, हम इस वीडियो को दोबारा बना देंगे, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है ना आपको समझ में आ गया। देखो कितना पॉजिटिव हूं मैं आपको लेके। X इज इक्वल टू कितना आ गया, फोर आ गया। अच्छा, x इज इक्वल टू क्या आ गया, फोर आ गया। तो यहाँ पे कह रहा है कि सीता की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। वर्तमान क्या थी सीता की, चार एक्स थी, क्या थी, सात एक्स थी, तो सॉरी, तो सात गुणा में चार क्या हो गया, अट्ठाईस। सीता की वर्तमान आयु कितनी है, अट्ठाईस वर्ष। अगर यह कहता गीता की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए तो तीन गुणा में चार, बारह वर्ष। चार साल बाद में ये है तो ये नहीं निकालना, हम कंफ्यूज हो सकते हैं इससे। तो यहाँ सीता की जो वर्तमान आयु है वो अट्ठाईस वर्ष आ गई डियर स्टूडेंट्स।
अगला सवाल हम करेंगे बहुत ही आसानी से। पहली बार आपको लग रहा होगा कि सर ने हमें लगातार के अंदर विदाउट एनी ब्रेक के अंदर एक घंटे की क्लास दी है। एक की नहीं देंगे हम, बेसिक भी करवाएंगे आगे, और भी चीज़ें हैं करवाने वाली, ठीक है। चार वर्ष पूर्व कमल व विमल की आयु का अनुपात तीन अनुपात चार था, ठीक है। अगला सवाल है, चार वर्ष पूर्व कमल व विमल की आयु का अनुपात तीन अनुपात चार था। इस सवाल को समझना बहुत जरूरी है, अच्छे तरीके से स्टेटमेंट को बनाया गया है, बहुत अच्छे तरीके से। और छह वर्ष बाद यह अनुपात चौदह अनुपात सत्रह होगा, और छह वर्ष बाद यह अनुपात चौदह अनुपात सत्रह होगा, चौदह अनुपात सत्रह होगा। तो बताओ, बहुत ही ट्रिकी प्रश्न है, समझना पड़ेगा। कमल की वर्तमान आयु क्या है? सबसे पहले हम इसे एक ट्रिक से मानते हैं, इसकी वर्तमान आयु को कैसे माने, पूर्व आयु को कैसे माने, ये हमें समझना है और ये समझना जरूरी है। हम मान लेते हैं कि माना चार वर्ष जो पूर्व थी, चार वर्ष माना चार वर्ष पूर्व, पहले सबसे पहले चार वर्ष पूर्व मानेंगे। किन दोनों की आयु को मानेंगे? एक है कमल और दूसरा है विमल। चार साल पहले कमल की आयु को इस अनुपात के अकॉर्डिंग माने तो कितना मानना चाहिए? तीन एक्स मानना चाहिए, चार एक्स मानना चाहिए? बिल्कुल मानना चाहिए कि हम चार वर्ष पूर्व की ही बात कर रहे हैं, ठीक है। तो चार साल पहले ये तो था तीन एक्स कमल और दूसरा था विमल चार एक्स, ये इनकी वर्तमान आयु है। क्या है ये? ओ सॉरी, चार साल पहले की आयु। अब हम क्या करेंगे, वर्तमान आयु ज्ञात करेंगे।
अब इस स्टेटमेंट को समझते हैं। चार साल पहले की इसने बात कर दी, उसके बाद इसने छह साल बाद की बात कर दी, और जब इसने बात की वो कब की, वर्तमान में की। कब की, वर्तमान में की। तो हम वर्तमान को तो उस चार के हिसाब से ही देखेंगे ना कि चार साल पहले की बात कर रहे हैं, तो चार साल बाद क्या हो गया, वर्तमान हो गया, यानी फिलहाल की बात हो गई। तो वर्तमान आयु जो होगी ना, इसकी कितनी हो जाएगी, तीन एक्स प्लस में चार, और इसकी कितनी हो जाएगी, चार एक्स प्लस में चार। ये क्या निकल गई, इसकी वर्तमान आयु निकल गई। <coughs> ठीक है, अब क्या है, छह साल की बात है। अब ये क्या कह रहा है कि छह साल के बाद इनके अनुपात का योग कितना हो जाएगा, अनुपात कितना हो जाएगा इनका, चौदह बटा चौदह अनुपात सत्रह हो जाएगा। तो अब करेंगे छह साल बाद इनकी आयु, छह साल बाद तीन एक्स प्लस में चार प्लस में छः ये हो जाएगा, चार एक्स प्लस में चार प्लस में छः ये हो जाएगा, यानी इसकी आयु तो बन गई तीन एक्स प्लस में दस और इसकी आयु बन गई चार एक्स प्लस में चार और छः दस। अब ये कह रहा है कि छह वर्ष बाद इसका अनुपात ये हो जाएगा या होगा। अनुपात कब का होता है, जब उसको भाग करते हैं, यानी पहली संख्या है तीन एक्स प्लस में दस और दूसरी संख्या है चार एक्स प्लस में दस, कमल और विमल। ठीक है, इनका अनुपात यानी चौदह बटा सत्रह, चौदह बटा सत्रह। ये ये कह रहा है, जो आप देख रहे हैं वही ये कह रहा है, जो आप देख रहे हैं वही ये कह रहा है। हमें इसी को समझना है, हमें इसी को समझना है। ठीक है, आगे देखिए, जब ये निकालना है तो यानी सत्रह गुना में तीन एक्स प्लस में दस बराबर है चौदह गुना में चार एक्स प्लस में दस। इधर जाके मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, सत्रह तो ये इक्यावन एक्स प्लस में एक सौ सत्तर बराबर चौदह चौके, देख लीजिए चार चौके सोलह, कैरी वन, चार एकम चार और छप्पन, एक्स प्लस में एक सौ चालीस। अब देखिए छप्पन ज़्यादा है या इक्यावन ज़्यादा है, इक्यावन छप्पन ज़्यादा है, तो छप्पन के पास ले जाइए इक्यावन को, इधर जाके क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, इज इक्वल टू वन सेवेंटी के पास इधर आके एक सौ चालीस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। एक सौ सत्तर में से चालीस, एक सौ चालीस के थर्टी बच गए, कितने बच गए, थर्टी बच गए, इज इक्वल टू छप्पन में से इक्यावन के फाइव बच गया, तो x इज इक्वल टू कितना आ गया, थर्टी अपॉन फाइव यानी सिक्स। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, छः आ गई। निकालना क्या था, कमल की वर्तमान आयु, और वर्तमान कहाँ है, ये रही तीन एक्स प्लस में चार, तो छः ये अठारह, अठारह और चार बाईस वर्ष। तो कमल की वर्तमान आयु जो है ना बाईस वर्ष हो जाएगी। कमल की वर्तमान आयु जो है ना वो बाईस वर्ष हो जाएगी। कमल की वर्तमान आयु जो है ना वो बाईस वर्ष हो जाएगी।
अभी हम करेंगे जो हमारा अगला चैप्टर है जिसका नाम है मेंसुरेशन। ठीक है, मेंसुरेशन। हम सबसे पहले इसका क्या करेंगे, बेसिक करेंगे, क्योंकि इसका बेसिक बहुत लंबा है, बहुत लंबा है, और इससे जुड़े प्रश्न अगली क्लास में करेंगे। और अगली क्लास के अंदर हम 3 से 4 चैप्टर लेके आएंगे, सब डिफरेंट चैप्टर लेके आएंगे, जो आप कर चुके हो वो नहीं लेके आएंगे, सारे डिफरेंट चैप्टर लेके आएंगे जिनसे आपका एग्जाम आ सकता है, जिनसे आपका एग्जाम आ सकता है, जरूरी है। ठीक है, तो वही हम चैप्टर जो है लेके आएंगे, अन्यथा हम ऐसे वैसे चैप्टर नहीं लेके आएंगे कि बीच में आपको डिस्टर्बेंस हो। जो आप कर रखे हो आप बोलो मुझे कमेंट करके कि हमने तो ये कर लिया सर, आपने हमें करवा दिया, वो चैप्टर हम नहीं लेके आएंगे। एक बार हम कुछ नया ही करेंगे आपके लिए, जो ज़रूरी ज़रूरी प्रश्न है आ सकते हैं वो ज़रूर लेके आएंगे अगले अध्याय में। अभी जो है हम मेंसुरेशन पे ध्यान देते हैं।
वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आज हम क्षेत्रमिति यानी मेंसुरेशन का थोड़ा सा बेसिक समझेंगे और इस वीडियो को ऐसे मैं इसलिए लेके आया हूं ताकि आप बहुत ही इजीली इस चैप्टर को समझ पाएँ और आपको किसी भी तरीके की दिक्कत ना आए। सबसे पहले हम बात करते हैं रेक्टेंगल की, जिसे हम बोलते हैं आयत। ठीक है, आयत जिसमें दो आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, जिसमें एक चौड़ाई और एक लंबाई होती है और एक होता है उसका विकर्ण। विकर्ण जो होता है वो बीच की जो रेखा होती है जो उन्हें दो भागों में काटती है। आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। आयत का परिमाप दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। ये चीज़ें आपको आती है, इसलिए मैंने इस तरीके से इसे बेसिक को करवाना समझा, क्योंकि इसका बेसिक लंबा है, मेंसुरेशन चैप्टर का बेसिक लंबा है। आयत के विकर्ण को अगर ज्ञात करना हो तो इन रूट के अंदर लेंथ की स्क्वायर प्लस में ब्रेथ की स्क्वायर, यानी लंबाई की स्क्वायर प्लस में चौड़ाई का स्क्वायर का जो है वर्गमूल हम कर देते हैं। आयत के विकर्ण बराबर होते हैं चाहे कौन सी भी साइड से हो, और वो एक दूसरे को समद्विभाजित यानी दो भागों में काटते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर विकर्ण एक और बनाया जाता तो ऐसा होता कि वो एक दूसरे को काटते, दो भागों में काटते। समद्विबाहु मतलब, समद्विबाहु का मतलब होता है पूरा पूरा एन बिल्कुल राइट टू वे, दोनों की लंबाई चौड़ाई एक जैसी होती, इसे बोलते हैं समद्विबाहु करना। और जब ये काटता आपस में मिलता, ठीक है, तो ये इसका क्या हो जाता, एक जैसा रेशो हो जाता, लंबाई और चौड़ाई वगैरह इसकी जो बनेगी कटिंग वो बराबर होती और एक दूसरे को समद्विभाजित करते। इसी की तरह स्वर्ग सॉरी वर्ग होता है, जिसे स्क्वायर बोलते हैं। स्क्वायर जो होता है जिसकी चारों भुजाएं समान होती है या चारों भुजाएं एक जैसी होती है, इसका क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है। जिस तरीके से हम लंबाई गुणा चौड़ाई कर रहे थे, सेम एज पैटर्न लगता है। भुजा का स्क्वायर इसलिए लिख देते हैं क्योंकि लंबाई और चौड़ाई दोनों सेम होती है।
ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्म हो, फॉर्मूला होता है, एक तो होता है अगर विकर्ण दिया गया है तो विकर्ण का स्क्वायर बटा में दो, अगर विकर्ण नहीं दिया गया तो चार गुणा सॉरी भुजा गुणा भुजा होता है, और चार गुणा भुजा तब होता है जब उसका परिमाप ज्ञात करना हो। विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल पहले का दुगुना होता है। जो विकर्ण पर बना आ, जो वर्ग बन जाता है उसका क्षेत्रफल जो है ना वो पहले से कितना होता है, दो गुना होता है। वर्ग की, वर्ग की लंबाई व चौड़ाई अगर समान होती है तो हमें पता है कि वर्ग की चारों भुजाएं समान होती है, तो लंबाई और चौड़ाई एक जैसी होगी। तो वर्ग का विकर्ण भी क्या होगा, भुजा की स्क्वायर प्लस में भुजा की स्क्वायर, या फिर दो गुणा भुजा का स्क्वायर रूट के अंदर। और विकर्ण अगर निकालना हो, दिया ना हो, तो रूट दो प्लस इंटू भुजा में हम कर देंगे, अर्थात वर्ग का विकर्ण उसकी भुजा का रूट दो गुना होता है। वर्ग को आयत भी कह सकते हैं, परंतु आयत को वर्ग नहीं कह सकते। ये भी एक समस्या है। क्यों? क्योंकि ये एक आयताकार फॉर्मेट में जरूर है, लेकिन इनकी भुजाएं समान नहीं होती। इससे आगे देखते हैं, आयताकार मैदान अगर है या वर्गाकार मैदान अगर हमारे पास हो, उसका बाहरी या भीतरी कोई रास्ता बना हो, उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना हो, या बाड़बंदी की हो उसका क्षेत्रफल करना हो, तो क्या कैसे करेंगे। ठीक है, तो आ, उस स्थिति में लंबाई और चौड़ाई हमें अलग अलग दी गई होती है। दो एक्स प्लस इंटू में लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस माइनस दो एक्स करती हैं। इसका कारण है, बाहर है तो प्लस कर देंगे, माइनस है तो माइनस है तो इसका मतलब वो अंदर की ओर उसका बनता है। अगर वहीं समकोण त्रिभुज की अगर बात करें, अगर समकोण त्रिभुज होती है जिसकी एक लंब होता है, एक कर्ण होता है, एक आधार होता है, और उसका एक कोण नब्बे डिग्री का होता है। समकोण त्रिभुज की सबसे पहले हम बात करें, सबसे बड़ी जो भुजा होती है उसे कर्ण कहते हैं। लंब और आधार बड़े छोटे हो सकते हैं। इसका मतलब ये है जिस त्रिभुज में जो कोण जितना बड़ा होता है उसके सामने वाली भुजा उतनी ही बड़ी हो जाती है। और बोधायन लिखा है यहाँ पे, हम कह सकते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय सूत्र के अनुसार कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार के स्क्वायर प्लस लंब के स्क्वायर, यानी सबसे बड़ी जो भुजा होती है उनका स्क्वायर है ना, दोनों छोटी भुजाओं के स्क्वायर के प्लस होता है। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई होता है। ठीक है, क्यों होता है? क्योंकि अगर ए बी सी डी हमारे पास क्षेत्रफल है और चतुर्भुज है और उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो आधार गुणा ऊंचाई होता है। तो उस चतुर्भुज का या ए बी सी डी आयत का आधा जब कर देते हैं तो वो उसका आधा हो जाता है, इसलिए एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई उसका हम क्षेत्रफल मान लेते हैं। इसके बाद होता है समद्विबाहु त्रिभुज यानी आइसोसाइकल्स ट्रायंगल, जिसमें दो भुजा एक समान होती है, आमने सामने की भुजा एक समान होती है। ऐसा नहीं होता, आमने सामने का कुछ नहीं होता, यहाँ पे कोई दो भुजाएं समान होती है। ठीक है, और उसमें भी आ, हमारा फॉर्म लगेगा पाइथागोरस का, जिसमें A P square is equal to A C square plus minus में पी सी स्क्वायर, क्योंकि उसको दो भागों में नीचे काट दिया गया है, ठीक है। और ऐसे केस में ऊंचाई वगैरह निकालती हैं, और त्रिभुज ए पी सी जो छोटी त्रिभुज हो गई वो एक पार्ट ऑफ वही बन गया जो चतुर्भुज को काट के बनता है, जिसे बोलते हैं एक बटा दो आधार गुना ऊंचाई, ठीक है। तो ये पीडीएफ जो है हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, हमें मैसेज कर दीजिए कि हमें पीडीएफ दे दीजिए, क्योंकि इसका आपको बेसिक करना पड़ेगा डियर। हम सवालों के साथ करवाएंगे, लेकिन बेसिक इतना बड़ा है कि आपको इसे कंप्लीट करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत देखना पड़ेगा। हम सवालों के साथ साथ करवाते रहेंगे क्योंकि बेसिक ज़रूरी है, और आ, सवालों के साथ हो चाहे वो कैसे भी हो, हम आपको करवाएंगे। चलो थोड़ा बहुत हम वैसे भी कर लेते हैं। इसके बाद आता आ जाता है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होता है वो रूट तीन अपॉन चार गुणा भुजा का स्क्वायर होता है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल उसके अंतलंबों के योग, जो अंतर अंदर के अंदर जो लंब बने हुए हैं उनका योग का स्क्वायर बटा रूट तीन भी होता है, ठीक है। ये सिंपल ट्रायंगल होती है जो अभी आपके आ, आपको दिखाई दे रही है। इसमें हीरोन का सूत्र लगता है A plus B plus C upon two का। जल्दी जल्दी में मैं जितना हो सकता है उतना अच्छा आ, बताने की कोशिश करूंगा। समषटभुज यानी सेक्टा सेक्टाइल जो होता है, समषटभुज को आ, जो सभी भुजाएं समान होती है और इसमें आ, ये छह भुजाओं से मिलकर बना होता है। इसका क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला है छः गुणा रूट तीन बटा चार और भुजा का स्क्वायर, ठीक है। या इसे कह सकते हैं तीन गुणा रूट तीन बटा में दो उस भुजा का स्क्वायर, ठीक है। ये फॉर्मूला क्यों लगा, क्योंकि ये जो इसके पार्ट है वो पार्ट ऑफ समबाहु त्रिभुज के होते हैं, और समबाहु त्रिभुज को निकालने का फॉर्मूला होता है रूट तीन बटा चार गुणा भुजा का स्क्वायर। तो यहाँ पे वही चीज़ लगेगी। तो यहाँ पे छः भुजाएं हैं अलग अलग, छः त्रिभुज बनती है यहाँ पे देखिए, तो इसलिए यहाँ पे छः लिख दिया। तो इसको तीन बटा दो रूट तीन किया क्योंकि छः से चार कट रहा है दो के पहाड़े पे, तो वो काट कर वहाँ पे दे दिया। इसके बाद होता है समांतर चतुर्भुज यानी पैरेललोग्राम। अच्छा, पैरेललोग्राम में ऐसी आ, ऐसा चतुर्भुज होता है जिसमें आमने सामने की भुजाएं समान होने के साथ साथ समांतर भी होती है, ठीक है, तो उसे बोलते हैं पैरेललोग्राम, ठीक है। और इसके बाद आ जाता है रोम्बस यानी समचतुर्भुज, जिसकी आ, सभी भुजाएं समान तो होती है और सम्मुख कोण समान होते हैं, और ये 90 डिग्री का नहीं कोण बनाते, डायरेक्ट सीधा, डायरेक्ट सीधा वो वर्ग बन जाता है। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल एक बटा दो गुणा विकर्णों का गुणनफल होता है, ठीक है। इसके बाद नई चीज आ जाती आ जाती है जिसे बोलते हैं हम वृत्त। वृत्त के अंदर कई चीजें होती है, जीवा होती है, व्यास होती है, त्रिज्या होती है।
रेडियस होती है। व्यास को डी यानी डायमीटर त्रिज्या का दुगुना होता है। ये व्यास को, इसको मैं हम बढ़िया तरीके से हम समझेंगे सवालों के साथ, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले समझने वाला सवाल ये बात ये है कि वृत्त का क्षेत्रफल होता है परिधि गुणा परिधि बटा में चार पाई। ठीक है, वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर, वृत्त का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. परिधि गुणा परिधि का मतलब होता है इनकी मल्टीप्लिकेशन करने के बाद two pi r square, sorry pi r square इसका क्षेत्रफल बन जाता है। बाकी चीज़ें कैंसिल आउट हो जाती है क्योंकि टू पाई से टू पाई फोर पाई से ये कैंसिल हो गया। पाई का मान जब तक बोला ना जाए तब तक बाईस बटा सात होगा, वरना तीन पॉइंट एक चार के लिए स्पेशल उसका बोला जाता है। और इसकी खोज आर्यभट्ट ने की थी। चाप की लंबाई के लिए हम टू पाई आर लगाते हैं, उसके साथ गुणा में थिट्टा बटा तीन सौ साठ अगर हमें एंगल दिया गया हो तो, वरना चाप की लंबाई टू पाई आर. ठीक है, इसके बाद ये कुछ सूत्र और रह गए हैं, कुछ मुख्य बिंदु रह गए हैं जिनको आप कर सकते हो। ये पीडीएफ हमसे ले सकते हो, हमें मैसेज कर सकते हो, हमें कमेंट कर सकते हो, हम पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा देंगे। तो आ, यही था वृत्त का आ, सारा आ, बेसिक। लेकिन बेसिक से शुरू नहीं करेंगे, हम सवालों से शुरू करेंगे इस चैप्टर को, और सवालों के साथ साथ हम बेसिक बताते रहेंगे क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं है। इसलिए मैंने बेसिक का फॉर्मेट इसी वीडियो के अंदर दे दिया था। अगली वीडियो के अंदर आप डायरेक्ट इसे समझेंगे। तो क्षेत्रमिति का चैप्टर अगले अध्याय में जल्दी ही आएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।